Hello friends, स्वागत है आप सभी का मेरे channel SHIV TwinFlame journey पर। माय लविंग ट्विन सोल्स, आप सबों को बहुत बहुत प्यार एवं आभार। जितने भी नए सोल मेरे इस चैनल पर आए हुए हैं, मैं उन सभी का स्वागत करती हूँ। आज का विषय है channel message for twin flames. झूठ को खत्म होना ही है। सर्वप्रथम मैं अपनी सोल फैमिली को हनुमान जयंती की बहुत बहुत शुभकामनाएं देती हूँ। एक कहावत है, झूठ चाहे कितना भी सिर उठा ले, कितना भी शोर मचा ले, वो सच नहीं बन सकता, वो सच के सामने टिक नहीं सकता, क्योंकि उसकी उम्र बहुत छोटी होती है। तीन दिन पहले उस पर्सन ने मुझे निगेटिव कमेंट्स भेजने शुरू किए। मैंने उसे इग्नोर किया, पर चार तारीख को वो अपने विकराल रूप में आ गया और उसने मुझे खुला चैलेंज दिया कि आप अपना वीडियो थ्री सिक्स नाइन यूट्यूब से हटाइए, मुझसे माफ़ी मांगिए, नहीं तो मैं आपके अगेंस्ट एक्शन लूँगी। और वो समय था जब एक आंतरिक और मानसिक युद्ध शुरू हुआ, एक स्पिरिचुअल वार, सच और झूठ की, अंधकार और प्रकाश की। प्रियो, झूठ की एक प्रवृत्ति होती है, वो अपने आप को बहुत महान ठहराता है, वो स्वयं को ईश्वर बताता है, वो बहुत शोर करता है, पर खुद को कभी साबित नहीं कर पाता। उसका सिर्फ एक ही उद्देश्य होता है कि सच उसके आगे घुटने टेक दे, हार मान जाए और ईश्वर का एक और बंदा अपने टेस्ट में फेल हो जाए। ये एक ऐसा मानसिक अंतर्द्वंद है जो आपके भीतर चलता है, जिसे न तो कोई देख सकता है और न ही कोई समझ सकता है। इसे सिर्फ वही व्यक्ति जान सकता है जिसके अंदर ये चलता है। ये ऐसा है जैसे किसी इंसान को आग की भट्टी में डाल दिया जाए और वो निरंतर जलता रहे। और ये हर Twinflames की कहानी है। ये उसके भीतर का एक युद्ध है, पर वो वहां से तभी निकल सकता है यदि उसने अपना विश्वास कायम रखा है, यदि उसने खुद पर भरोसा रखा है, ईश्वर पर भरोसा रखा है, तो वो इन परिस्थितियों के आगे घुटने नहीं टेकेगा, वो कभी हार नहीं मानेगा। यदि वो विश्वास रखता है तो वो अपनी आधी लड़ाई ऐसे ही जीत जाता है और आधी ईश्वर पूरी कर देते हैं। और तब वही होता है, एक जीत, एक काली रात के बाद नया सवेरा। सत्य का सूरज चमकता है और उसकी रोशनी में अंधकार कहीं गुम हो जाता है, ऐसे जैसे कभी वो था ही नहीं, उसका कुछ पता ही नहीं चलता। प्रियो, कल मेरी वीडियो जाने के बाद कुछ घंटे के अंतराल में उस पर्सन ने पोस्ट में से अपने सारे निगेटिव कमेंट्स हटा लिए और यहाँ तक कि उसने मेरे लिए पंद्रह मिनट का एक वीडियो बनाया था जिसमें उन्होंने बहुत सी निगेटिविटी की बातें कही थी, उसे भी उसने डिलीट कर दिया। ये एक ऐसी परिस्थिति है कि जो इंसान कुछ समय पहले दम भर रहा था, झूठे दावे कर रहा था, वो अब कहाँ रहा? वो तो खत्म हो चुका है। इसलिए कहा जाता है कि झूठ को खत्म होना ही है। यह एक बहुत बड़ी जीत व उपलब्धि है और यह मेरे और आपकी है। इसे कहा जाता है the power of unity, the power of love, प्रेम व एकता की शक्ति, जिसके प्रकट होने पर विरोधी पक्ष खड़ा नहीं रह सकता। मैं कहती हूँ, आपका प्रेम, आपकी ब्लेसिंग्स ही मेरी शक्ति है। I am so grateful, I am so lucky, I am blessed कि आप जैसी सोल फैमिली मुझे मिली और मैं ईश्वर का धन्यवाद करती हूँ कि उन्होंने मुझे आपको दिया, क्योंकि आप मेरे लिए प्रेशियस हो, मूल्यवान हो, कीमती हो। और मेरी विश है डिवाइन से कि जब तक मैं जीवित रहूं, अपनी अंतिम सांस तक अपनी सोल फैमिली को सर्व कर सकूं। Thank you all of them, your prayers, blessings and love. एक जीत के साथ बहुतों का साथ जुड़ा होता है। ये मेरी ही नहीं बल्कि आपकी भी जीत है, ये सत्य की जीत है। और डिवाइन भी यह देखकर प्रसन्न हो रहे होंगे कि आखिर मेरे चुने हुए लोगों ने एक नई जीत दर्ज की है। तो आइए इस जीत का जश्न मनाएं, हम उत्सव मनाएं, इसे सेलिब्रेट करें, क्योंकि ये किसी एक व्यक्ति की नहीं बल्कि पूरे एक झुंड की जीत है, एक सोल फैमिली की जीत है। और प्रियो, मेरी एक बात हमेशा याद रखना, झूठ, अंधकार या विरोधी शक्ति चाहे कितना भी आपको मजबूर करे, आपको डराए, आपको सताए, आपको मारे, उसके सामने कभी घुटने मत टेकना, कभी गिव अप मत करना, उसके सामने कभी हार मत मानना, क्योंकि यदि आप विश्वास रखते हैं तो वहीं से आपकी जीत पक्की हो जाती है। और विश्वास डिवाइन पर, विश्वास खुद पर कि उस परिस्थिति से लड़ना और उससे जीत कर निकलना एक विजेता के रूप में।
एक वास्तविकता है, सत्य का कितना भी विरोध कर लो, उसे कितना भी दबा लो, कितना भी सताओ, कितना भी मारो, अंत में जीत उसी की होती है। इसीलिए हमेशा सत्य की मार्ग पर चलना, सत्य की लड़ाई ही लड़ना, ताकि झूठ भाग जाए। क्योंकि प्रियो, आप सत्य के हैं, आप ब्लेस्ड हैं, आप चुने हुए हैं और आप उस ईश्वर की पहचान हैं, आप उस ईश्वर के अंश हैं जो स्वयं सत्य है। इसलिए आप हमेशा सत्य की लड़ाई लड़ना और सत्य की जीत ही कायम करना। तो प्रियो, एक बार फिर से आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Love you all of them. ईश्वर आप पर हमेशा अपनी असीम कृपा बनाए रखे। Thank you. तो प्रियो, आज के लिए इतना ही। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए take care and God bless you all.